हेलो स्टूडेंट्स चलिए एक बार फिर से आज के इस क्लास को हम लोग स्टाट करते हैं तो आप सभी का एक बार पुना वेलकम करते हैं आपके अपने यूटूब चैनल ड्रीम क्लास पर ठीक है तो जल्दी-जल्दी से आप सारे बच्चे जुड़ जाए हमसे और आज के क्लास को हम लोग स्टाट करते हैं तो आज कपार यह क्लास है काफ़े इंट्रेस्टिंग होने वाला है तो इसके पिछले वीडियो में हम लोग उने पढ़ा था इसके पाट वन को तो आज हम लोग इसके पाट टू को 16 अबर प्रशन से स्टाट करने जा रहें ठीक है one के अगले question को ठीक है तो देखे हमारा आज का पहला question है कि BCC 21 सेल में मुक्त खाली जगह का प्रतीसत है मतलब की कह रहा है कि BCC 21 सेल में जो है वो मुक्त खाली जगह का प्रतीसत कितना होगा चार option आपके सामने है इस प्रकार पहला option हमारा 32% 34% 28% और 30% ठीक है चलिए कुछ देर वेट करते हैं आप सभी जवाब दीजे इसका क्या होना चाहिए इसका answer ठीक है चलिए बहुत सारे बच्चों ने जवाब दिया इसका जिन बच्चों को option यह लग रहा है जी 32% होता है ठीक है चलिए आगे बढ़ते और आगे बढ़ने से पहले एक सूचना दे देते हैं जिन बच्चों ने भी तक हमारे learning app को डाउनलोड नहीं किया है वो जरूर जाकर डाउनलोड करके हमारे class को जोईन कर लिजे काफी बहतरीन होने वाला है आपका topic ठीक है चलिए अगले प्रश्ण आज के दूसरे प्रश्ण और topic के 17वे प्रश्ण की और बात कर लेते हैं ये देखिए 17वा प्रश्ण यानि कि अगला प्रश्ण हमारा कह रहा है कि सौटकी दोस के कारण ठोस का घनत्व क्या होता है ठीक है option आपके सामने इस प्रकार है बढ़ जाता है option MRR बढ़ जाता है option B घट जाता है option C सुन्य हो जाता है या option D non of these यानि कि इन में से कोई नहीं ठीक है तो चलिए इसका जवाब दीजिएगा प्रश्ण आपका है क्या कि सौटकी दोस के कारण ठोस का जो घनत्व है वो क्या होता है चलिए इंतजार कर लेते हैं कुछ देर आप सभी का चलिए इसका एंसर जान लेते हैं हम लोग बहुत सरे बच्चे इसका सही जवाब दिया होंगे सौटकी दोस के कारण ठोस का घनत्व जिन बच्चों को option B लग रहा है उनका बिलकुर है घट जाता है अच्छे से नुट कर लिजेगा कि सौटकी दोस के कारण ठोस का घनत्व जो है वो घट जाता है चलिए आगे बात करते हैं अठारवे प्रस्न की ओर अठारवा प्रस्न आप लोग को दिख रहा होगा स्क्रीन पे कि फ्रेंकल तथा सौटकी दोस होते हैं किस प्रकार के दोस होते हैं आपको एक्जामे ये क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेगा इस बार चार उप्सन आपके सामने है पहला नावी किये दोस उप्सन दूसरा क्रिश्टल दोस उप्सन तीसरा हमारा है परमानू दोस और उप्सन चोथा हमारा है अनू दोस ठीक है क्या था क्वेश्चेन हमारा कि फ्रेंकल तथा सौट की दोस जो है वो किस परकार के दोस होते है तो आप जबी बच्चे हमें बताईएगा इसके अंसर क्या होना चाहिए ठीक है चलिए एंसर जान लेते हैं हम लोग जी हाँ जिन बच्चों को लग रहा है परमानू दोस उनका बिलकुल ही सही है जी फ्रेंकल तथा सौट की दोस जो होते हैं वो एक परकार के परमानू दोस होते हैं ठीक है आगे बढ़े चलिए अच्छे से नोट करते जाईएगा सारे बच्चे आगे बढ़ते उनीस्वे टॉपिक की और उनीस्वा जो हमारा क्वेस्चन है वो कह रहा है ये देखिए कर रह है वो किसके कारण होता है बहुत ये अच्छा क्वेस्चन है ठोश छारिये धातू हाइलाइडों का रंग किसके कारण होता है चार अप्सन आपके सामने है एफ केंद्रो के कारण सौट की दोस के कारण फ्रेंकल दोस के कारण या अंतरा कासी अस्थानों के कारण ठीक है य इन बच्चों को लग रहा है उप्षन उनका बिल्कुल ही सही जा रहा है इसका जवाब होगा जी एफ केंद्रो के कारण क्या तब क्वेस्चन हमारा फिर सम्पढ़ रहे हैं ठोश चारी धातू हलाइडो का रंग किसके कारण होता है तो एफ केंद्रो के कारण आगे बढ़ते मुझे उम्मीद है कि यह टॉपिक आप लोग का बहुत अच्छा जा रहा होगा और यह वीडियो बहुत अच्छा होने वाला है तो इस वीडियो में आप लोग गन तक बने रहेगा इस क्लास में ठीक है चली आगे बात करते हैं 20 वे प्रश्न क्यों तो आप स सिलिकन अपसाइड और हमारा सी नमबर अप्सन है क्रोम एलियूम ठीक है और अप्सन डी हमारा है सीलिकन कारवाइड यह आई सी तो चलिए क्या होना चाहिए इन में से कौन जो है वह और क्रिस्टलियो ठोस का उदाहरन है सभी बच्चे जवाब देंगे इसका चलिए जव बाट जग्लास वह विल्कुली सही सोच रहते ठीक है इसका सही जवाब अप्सन नमबर भी हो जाएगा चलिए आगे बाद बढ़ते हैं लोग अगले प्रश्टन क्यों अग्ये देखिए हमारा 21 प्रश्टन क्या कर रहा है किस यूगल में सरवाधिक संकुलन छमता होती है अप्सन आपके सामने पहला HCP तथा BCC अप्सन भी हमारा है HCP तथा CCP अप्सन C हमारा है BCC तथा CCP देखिए अच्छे से अप्सन को देखिएगा सभी एक जैसे लगेंगे तो बच्चे कन्फ्यूज कर जाते हैं यहाँ पर अप्सन D हमारा है BCC तथा सरल गनिय कोस्टिका ठीक है क्या होगा जबाब जी सभी बच्चे इसका एंसर देगे चलिए इसका एंसर को जानते हैं इसका राइट एंसर हो जाएगा ऑप्सन नमबर B यानि कि हमारा प्रश्ण क्या था उसको पहले हम एक बार फिर से पढ़ते उसके बाद इसका जबाब को हम लोग क्लियर करते हैं प्रश्ण था किस यूगल में मतलब कि इन चारों में से किस यूगल में जो है वो सरवाधिक मतलब बहुत ही अधिक संकुलन छमता होगी इन चारों में इन चारों का जब हम लोग कम प्रिजन करेंगे तो राइट एंस मिस्तरण में किस प्रकार का दोस्त उत्पन होता है, बहुत यह अचा, यह बहुतरी इन प्रस्ण है, बहुत बार एक्जाम पूचा, आपके सामने 4 ओप्ण है, प्रभंस दोस्त, सौटकी दोस, B नंबर, C नमबर में फ्रेंकल दोस और option D है हमारा इलेक्ट्रोनिय दोस चलिए जवाब देंगे सारे बच्चे इसका क्या है अंसर कि आप मिस्तरण में किस परकार का दोस उत्पन होता है चलिए जब आपको जान लेते हैं इसका बहुत सरे बच्चों का सही जवाब आ रहा है तो right answer इसका हो जाएगा जी option number D इलेक्ट्रोनिय दोस इसका सही जवाब होगा जिनों ने इसको टिक करा था वो बिल्कुली सही है कि आप मिस्तरण में किस परकार का दोस सुत्पन होता है तो इलेक्ट्रोनिय दोस और आज क्या हमारा थीसवा जो प्रशने वो काफी अच्छा है बहुत बार एक्जाम में यह पूछा है कि NACL ठीक है यानि कि sodium chloride यानि कि साधारन नमक के अंठामन दसमलब पाँच ग्राम में एकक कोष्टिकाओं की संख्या लगभग कितनी होती है बहुत ही बहतरी इंट्रेस्टन है सभी बच्चे जबाब देंगे चार अप्शन आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे खरा देखे NACL यानि sodium chloride के अंठामन दसमलब पाँच ग्राम में एकक कोष्टिकाओं की संख्या लगभग कितनी होगी option हमारा 6 गुने 10 पर पावर 20 option B हमारा 3 गुने 10 पर पावर 22 option C हमारा 1.5 गुने 10 पर पावर 23 और हमारा option D है 0.5 ठीक है देखे समझे अच्छे से 0.5 गुने 10 पर पावर 24 तो क्या होगा इसका जबाब सभी बच्चे दीजिए इसका अंसर बहुत ही अच्छा है सभी बच्चे नोट कर लिजेगा इस question को जी ठीक है चलिए इसका अंसर को जानते है जिन बच्चों का option C लेग रहा है उनका जबाब बिलकुल ही सही है बहुत सरे बच्चे का जबाब सही हा रहा है आगे बढ़ते 24 नमबर की हो 24 नमबर भी काफी बहतरी इन प्रशन है करा है किसी सुद्ध क्रिश्टल में जालक अस्थल डैस द्वारा अध्यासित नहीं हो सकता है चार अपसन आपके सामने है अनू के द्वारा आयन के द्वारा इलेक्ट्रोन के द्वारा या परमानू के द्वारा ठीक है क्या होना से इसके जबाब किसी सुद्ध क्रिश्टल में जालक अस्थल किसके द्वारा या डैस के द्वारा अध्यासित नहीं हो सकता है अनू, इलेक्ट्रोन, आयन, परमानू चल यह जबाब दीजे सारे बच्चे क्या होगा इसका अंसर जी हाँ बिल्कुल सही जिन बच्चों को आप्शन C लग रहा है उनका बिल्कुल सही जा रहा है यह क्वेश्चन कि इलेक्ट्रोन के द्वारा जो है इसका ध्यासित नहीं हो सकता है इसके जाला कस्थल ठीक है आगे बढ़ते हैं अगले यानि की पचीसवे प्रशन की ओर पचीसवा हमारा प्रशन कहा रहा है देखे कि निमनलिखित में कौन ऑक्साइड जो है वो धातू की तरह विधुतिये गुन दरसा आता है इन चारों में से पूछा है ठीक है कि निमनलिखित मतलब इन चारों में से कौन ऑक्साइड जो है कौन सा ऑक्साइड जो है वो धातू की तरह विधुतिये गुन दरसा आता है हमारा अप्सान है देखे ए नंबर यस आई ओटू अप्सान भी हमारे MGO अप्सान भी हमारे SO3S और अप्सान भी हमारे CRO2 तो जबाब दीजिए सारे बच्चे इसका क्या होने चाहिए सही जबाब 25 वे नंबर का इन चारों में से कौन ऑक्साइड जो धातू की तरह विधुतिये गुन दरसा आएगा तो चलिए इसके जबाब को जान लेते जिन बच्चों को लग रहा option D उनका बिल्कुल ही सही जा रहा है इसका right answer हो जगा CRO2 का ठीक है आगे बढ़ते अगले question की ओर 26 वे नंबर की ओर देखें बहुत यचा प्रशन ये भी है निमने लिखित में कौन सा जालक ठोस है चार option दियेगा आपके सामने पहला हमारा SO2 ठीक है option B हमारा I2 option C हमारा ही हीरा option D हमारा H2 और बर्प अब देखें इस question में सोचने वाली बात क्या है और थोड़ा सा confusion क्या है देखें सोचने वाली बात ये है कि हमारा जो है ये देखें लिखा हुआ है कि निमने लिखित में से कौन सा जालक ठोस है तो यहाँ पर option A में जो हमारा SO2 है उसके बगल में ठोस लिखा हुआ है तो इससे बच्चे जो है कनफ्यूज कर जाते हैं और हमारे option A को टिक करके एक्जाम में चले आते हैं क्योंकि इनको तो लग रहा है कि यहाँ पर बगल में ठोस लिखा हुआ है तो यह तो ऐसे बिठोस होगा लेकिन हमारा question करा है निमने लिखित में कौन सा जालक ठोस है तो चलिए इसका जबाब दीजे उसके बाद हम इसके answer पर discuss करेंगे जी हाँ बहुत सरे बचे जबाब सही दे रहे जिन बच्चों को लग रहा है ये देखे option number C हीरा उनका बिलकुली सही जबाब है ठीक है इसको अच्छे से याद कर लिजेगा जी बहुत बार exam में पूछा है confusion वाला question है हीरा इसका सही जबाब होगा कि निमने लिखित में से कौन सा जालक ठोस है तो हीरा ठीक है आगे बढ़ते हैं इसका बरतनाग भी आप लोग को पतागो 2.42 ठीक है अच्छे से नोट कर लिजेगा बहुत बार exam में ये भी पूछता है चलिए हम आपको नोट करवा देते कभी कभी पूछता है जी exam में कि हीरे का अप वरतनां की कितना होता है बहुत बार ये exam में बनता है तो आपको टिक करना 2.42 ठीक है अच्छे से नोट कर लिजेगा सारे बच्चे और एक और क्वेस्चन पूछेगा सरवादी कठोर पदार्थ सरवादी कठोर वीसी को कहा जाता है हीरे को ठीक है तो ये टॉपिक आप लोग गयाद रखेगा सारे बच्चे आगे बढ़ते हैं अगले क्वेस्चन की और 27 बार नमबर की और 27 बार नमबर हमारा देखिए क्या कर रहा है ये देखिए बहुत ही अच्छा प्रस्णा आगया हमारे समने करा फ्रेंकल दोस्ट जो है वो किसमे होता है अप्सन हमारा है देखिए ए नमबर सोडियम क्लोराइड में अप्सन भी हमारा है ग्रेफाइट में अप्सन सी हमारा है सिल्बर ब्रोमाइड में और option D हमारा है हीरा में ठीक है चार option आपके सामने है तो सभी बच्चे इसका जबाब देंगे 27 बे नंबर का चलिए क्या होना चाहिए इसका अंसर जबाब दीजे सारे बच्चे चलिए जान लेते इसका अंसर जी आप बहुत सरे बच्चों का सही जबाब आ रहा है इसका राइट अंसर हो जागा जी option number C silver bromide में जिन बच्चों ने इसका जबाब C दिया है बिलकुल इस सही दिया है ठीक है अच्छे सा नोट कर लिएगा सारे बच्चे कि फ्रेंकल दोस किसमें होता है तो silver bromide में ठीक है और आगे हमारा ठाइसबा प्रस्ण और काफी बहतरी इन प्रस्णिस टॉपिक का आ गया है जो कि इस प्रकार से बहुत बार एक्जामें यह पूछा गया है आप इससे प्रिवेस यह क्वेस्चन भी का सकते है कि एवोगाड्रो संख्या यानि कि ब्रैकेट में एंसे इसे सुचित किया जाता है किसके बराबर होता है बहुत यह अच्छा कोचन है देखिए ओप्सन आपका confusion वाला होगा पहला अप्सन हमारा है दूसरा अप्सन हमारा देखिए 6.02210 पर पाबर 23 और अप्सन C हमारा 6.02210 पर पाबर 23 और अप्सन D हमारा 11.2 तो जबाब दीजे इसका सही जबाब दीजे सारे बच्चे क्या होना चाहिए इसका एंसर चल यह इसका इंसर को जान लेते हैं जिन बच्चों को यह लग रहा है उनका बिल्कुली सही है option नंबर भी अच्चे से पढ़कर जाएगा एक्जाम में इस बार confirm आएगा जी ठीक है कि एक एबोगाड्रो संक्या यानि कि एन बराबर होता है 6.022 गुने 10 पर पावर 23 ठीक है चल यह इस टॉपिक को आगे बढ़ाते हैं और और भी कुछ प्रश्णमारा इसमें बच गया तो उसको भी आवाज इस वीडियो में पढ़ी लेते हैं उन्तीसवा देखिए प्रश्णमारा क्या कर रहा है ठीक है कर देखिए चार किये धातू है लाइडों के रंगीन होने के सामान्य कारण क्या है चार उप्षन आपके सामने है पहला हमारा उप्षन है अंतर कासी अस्थल दूसरा हमारा है एफ केंद्र तीसरा हमारा है सौट की दोस्ट चौथा हमारा है फ्रेंकल दोस्ट क्या है प्रसन एक बाद फिर से पढ़ रहे है कि छारकिये धातू हाइलाइडों के रंगीन होने की सामानिक कारण क्या है किस कारण से वह रंगीन होते है सौट की दोस के कारण फ्रेंकल दोस के कारण एफ केंद्र की होने के कारण या अंतरकानी अंतरकासी अस्थल के कारण तिक है, सबी बच्चे जबाब देंगा इसका क्या होना चाहिए, बहुत ही अच्छा कोईशन है, चलिए, बहुत स्यरी बच्चों का जबाब आ रहा है, जिन बच्चों को आप्चान B लग रहा है जी, वो टिक कर लीज़िएगा, बहुत ही अच्छा प्रस्ण है यह, क्रिस्टल जालक में आयोडीन के अनू डैस द्वारा बंदे रहते हैं बहुत यह अच्छा प्रश्ण है कि क्रिस्टल जालक में आयोडीन के अनू जो है वह किसके द्वारा बंदे रहते हैं हमारा अप्शन है लंडन वल अप्शन भी हमारा है द्वीद्र अन्योन क्रिया के के द्वारा option C हमारा सहस्तन योजक आवंद के द्वारा यह option डिये कुलांब वल के द्वारा तो चलिए सभी बच्चे इसका जबाब दीजे सही जबाब क्या होगा चलिए answer को जान लेते इसका क्या होनचे इसका answer जिन बच्चों को option यह लग रहा है उनका बिल्कुल ही सही है इसका सही जबाब होगा लंडन वल तो चलिए आज के इस topic में इतना ही रहने देते हैं तो आज का हमारे वीडियो यहीं पर समाप्त होता है तो आप सभी बच्चे जिनको यह वीडियो अच्छा लगे लगा हो वो like कर दीजिए और ज्यादा ज्यादा share कर दीजिए और नीचे comment box हमारा खाली पड़ा है उसमें जरूर जाकर comment में लिखिए आप कि क्या आपको यह जो topic है वो समझ में आ रही है या इस तरह की वीडियो आपको अच्छा लग रहा है और जिन बच्चों नवी देख हमारे चैनल dream classes को subscribe नहीं कर रहा है वो जरूर कर लीजिए ठीक है तो thank you for watching this video